साथियों, मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था इस 48 वोल्ट battery में बीएमएस लगाना, बीएमएस का कनेक्शन कैसे किया जाता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, मैंने इसमें बीएमएस लगा दिया है। और आज की इस वीडियो में मैं इस battery का पूरा कंप्लीट डिजाइन देने वाला हूँ। इस पर heat shrink लगाकर इसको प्लास्टिक बॉक्स में पैक करके पूरा इसका आकार देने वाला हूँ और साथ में ये charging socket भी लगाने वाला हूँ। तो इसलिए battery को लेकर आज जो है हमारी ये तीसरी वीडियो रेडी हो जाएगी और ये battery आज से पूरी तरह से रेडी टू यूज हो जाएगा, मतलब हम इसको आज से इस्तेमाल कर सकेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार साथियों, मैं हूं जयप्रकाश गुप्ता और आप इस समय देख रहे हैं मेरे YouTube channel VIJAY TECH IDEAS को। साथियों, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बने बेल बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए, ताकि मैं जैसे ही कोई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप उसको भी देख पाएँ। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और आपको हर एक डिटेल जानकारी देते हैं।
ये है मेगा ब्रॉडकास्टिंग यूट्यूब नेटवर्क और आप देख रहे हैं VIJAY TECH IDEAS channel, totally latest and different videos.
तो ये हमारा बैटरी पैक। अब इसके ऊपर हम जो पंखे में बाइंडिंग पेपर होता है उसको लगा लेंगे, ताकि जो है हमारी battery पूरी तरह से सुरक्षित रहे। और एक इस साइड से लगा लेंगे। तो चलिए मैं इसको फटाफट इसको लगाकर इसके ऊपर टेप लगाता हूँ ताकि अच्छे से चिपक जाए। ये देख लीजिए, इस तरह से हम इस पर लगा लेंगे। साथियों, अगर आप इसको नहीं भी लगाते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन मैं यहाँ पर सेफ्टी के तौर पर इसको लगा ले रहा हूँ। वैसे heat shrink जो है वो काफ़ी होता है। तो ये देख लीजिए, इसको हमने चारों तरफ से लगा लिया है। अब इस पर हम ये heat shrink लगाएंगे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। साथियों, heat shrink का Buying link आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप बैटरी पैक बना रहे हैं तो ये लगाना अच्छा रहता है, तो आपको कहीं भी ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है वहाँ पर टैप करके आप इसको परचेज कर सकते हो अगर आपको ज़रूरत है तो। तो इस तरह से हम इस बैटरी पैक को इस heat shrink के अंदर डाल लेंगे। उसके बाद हम हीट गन की मदद से इसको जो है श्रिंक कर लेंगे, जैसा कि देख लीजिए इस तरह से हम इसको पैक कर लेंगे। तो साथियों, बैटरी पैक बनाने का ये मेरा तीसरा वीडियो है। इससे पहले कि अगर दोनों वीडियो आप नहीं देख पाए हैं तो आई बटन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप इसको देख सकते हैं। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगा, वहां से भी देख सकते हैं। अब इस वायर को हम पीछे की तरफ मोड़ लेंगे और उसके बाद हम अपना चार्जिंग का जो सॉकेट है उसका कनेक्शन कर लेंगे। ये देख लीजिए, ये वाला charging socket हम इसमें लगाने वाले हैं। तो ये देख लीजिए, पूरी तरह से हमने इस स्क्रीन को लगा लिया है। अब इसके बाद इसको पैक करने के लिए हमने एक्राइलिक का ये बॉक्स बना लिया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और इसके अंदर इस battery को हम डाल देंगे।
ये इस तरह से ये देख लीजिए, और ऊपर से इस वाले पैनल को इस पर रखकर चिपका लेंगे और सामने से हमारा जो charging socket है वो इसमें सेटअप हो जाएगा। अब हम इस वाले पैनल में charging socket को लगा लेंगे। ये देख लीजिए, इस तरह से हम इसमें इसको बैठा लेंगे और उसके बाद इसको टाइट करने के लिए ये हम स्क्रू लगा लेंगे। ये स्क्रू जो हमारा एंकर का स्विच होता है वहाँ से हमने इसको लिया है, तो आप इसको ईजिली इलेक्ट्रॉनिक की दुकान से परचेज़ कर सकते हो। तो ये देख लीजिए, मैं इसको फटाफट टाइट कर ले रहा हूँ। साथियों, इस एक्राइलिक बॉक्स को मैं अपने कैरियर के हिसाब से डिज़ाइन कर रहा हूँ, क्योंकि ऑनलाइन जो साइज़ मिल रहा था वो डिफरेंस था, तो इसलिए मुझे इसको अलग से बनाना पड़ा। अब हम इस सॉकेट में इस वायर को जॉइंट कर लेंगे इस सोल्डरिंग आयरन की मदद से। तो चलिए मैं फटाफट इसको सोल्डरिंग कर ले रहा हूँ। सोल्डरिंग करने के लिए मैं यहाँ पर 60 वाट का सोल्डरिंग आयरन लिया हूँ, क्योंकि ये सोल्डरिंग करने के लिए बेस्ट होता है। इसको कनेक्शन कर लेने के बाद हम battery के माइनस से माइनस को प्लस के प्लस से इसमें कनेक्ट कर देंगे। इसको जानने के लिए, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, इसको जानने के लिए हम अपने चार्जर के सॉकेट से इसको मैच कराएंगे। उसके बाद जहाँ पे प्लस आएगा उस पर हम प्लस पॉइंट सोल्डरिंग करेंगे। तो ये देख लीजिए, हमने कनेक्शन कर लिया है। अब वो हमारा चार्जर है। अब इस चार्जिंग पिन को हम इस सॉकेट में लगाकर आपको दिखा दे रहे हैं कि हमारी battery चार्ज हो रही है या नहीं। तो ये देख लीजिए, जैसे हम इसमें इस पिन को कनेक्ट करते हैं, ये देख लीजिए, तो चार्जर में एक लाइट हल्का सा ग्लो हो रहा है। मैं आपको बल्ब को ऑफ करके दिखा दे रहा हूँ। ये देख लीजिए, चार्जर का लाइट जलने लगा। अब हम चार्जर के पिन को अपने electric बोर्ड में कनेक्ट करते हैं, जैसा कि देख लीजिए, ये देख लीजिए, हम इसको जैसे ही बोर्ड में कनेक्ट करते हैं तो ये लाइट ग्लो होने लगा, मतलब ये चार्जिंग होने लगा। और चार्जिंग होते समय ये जो चार्जर का पंखा है वो चलने लगता है, जैसा कि आप आवाज़ सुन पा रहे हैं, ये देख लीजिए। तो अब हम इस battery को बॉक्स के अंदर डाल लेते हैं। तो ये देख लीजिए, हमने इस battery को इसके अंदर पैक कर लिया है अच्छी तरह से। साथियों, इस बॉक्स का वीडियो मैं नहीं बना पाया हूँ, अगर आपको इसकी ज़रूरत रहेगी तो मैं बता दूंगा कि आपको इसे कैसे बनाना है, लेकिन ये बहुत कम लोगों को ज़रूरत पड़ती है। मैं अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसको बनाया हूँ, इसलिए मैं इसका वीडियो बनाना ज़रूरी नहीं समझा। तो ये battery बनकर रेडी हो चुकी है। आज की वीडियो में बस इतना ही। बहुत जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार साथियों, आपका दिन शुभ हो।